StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. History of aviation. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, आज से लगभग 120 साल पहले किसी दूसरे कॉन्टिनेंट यानी महाद्वीप की यात्रा कैसे हुआ करती थी? यकीनन एक समुद्री जहाज पर कई महीनों लंबी और थकान भरी यात्रा। उस समय इंसान पक्षियों को उड़ता देख अक्सर सोचा करता था कि काश वो भी इसी तरह उड़कर आसानी से कहीं भी जा सके। और इसी कल्पना को असलियत में बदलने के अनगिनत प्रयासों से ही हवाई जहाज का आविष्कार संभव हुआ और aviation सेक्टर का आगमन हुआ। चाहे यात्री हों या कार्गो, वैल्यूएबल रिसोर्सेज को तेजी और विश्वसनीय रूप से लंबी दूरी तक ले जाने की क्षमता ने वास्तव में दुनिया को बदल दिया। बदलते वक्त के साथ aviation सेक्टर एक इकोनॉमिक इंजन के रूप में बढ़ता हुआ दिखाई देने लगा, जिसका आज के समय में ग्लोबल जीडीपी में लगभग 3.5 ट्रिलियन डॉलर का योगदान है। इंटरनेशनल सिविल aviation ऑर्गेनाइजेशन की एक रिपोर्ट कहती है कि अगर aviation सेक्टर एक कंट्री होता तो ग्लोबल जीडीपी में इसका कुल योगदान यूनाइटेड किंगडम जैसे देश के इकोनॉमिक साइज के कॉम्परेबल होता। लेकिन हवाई जहाज के आविष्कार से लेकर इन उपलब्धियों तक पहुँचने का सफर इतना आसान नहीं था। इसके पीछे कई सालों की मेहनत छुपी हुई थी। इस मेहनत के इतिहास में कई लोगों की सफलता, असफलता और धैर्य की एक लंबी कहानी है। आज हम इसी कहानी की चर्चा करेंगे और जानेंगे aviation यानी विमानन के इतिहास को। Origin of aviation. Aviation का इतिहास 2000 वर्षों से भी अधिक पुराना है। इंसान द्वारा बनाई गई उड़ने वाली किसी वस्तु का पहला रूप पतंग था। पतंगबाजी का पहला एविडेंस फिफ्थ सेंचुरी के आसपास का मिलता है। इसके बाद धीरे-धीरे हुई साइंटिफिक प्रोग्रेस के साथ लोग ये समझने लगे थे कि उड़ान का मतलब क्या होता है। ईयर 1250 में रॉजर बेकन नाम के एक मैथमेटिशियन ने मैकेनिकल फ्लाइट के बारे में एक लेख लिखा। वो पहले यूरोपियन थे जिन्होंने अपने लेख में फ्लाइंग मशीन्स का वर्णन किया था। वहीं लियोनार्डो दा विंची, जिन्हें हम एक महान चित्रकार के रूप में जानते हैं, वो एक मशहूर खोजकर्ता भी थे। वो अपनी पेंटिंग्स के माध्यम से कई सारी थियोरीज को दर्शाया करते थे। उन्होंने फिफ्टींथ सेंचुरी में अपने चित्रों में विमान का पहला प्रारूप बनाया था, जिसे देखकर लोग भी खुद को बादलों के बीच उड़ते हुए कल्पना करने लगे। और सिक्सटींथ सेंचुरी के दौरान बहुत से लोगों ने हवाई जहाज बनाने और उसमें सफर करने की कोशिश की, पर कुछ खास कामयाबी उनके हाथ नहीं लगी। कोशिशों का यह सिलसिला चलता रहा और एटीन्थ सेंचुरी के खत्म होते होते हॉट एयर बलून्स का निर्माण हो चुका था, जिसे फ्रांस के दो भाई जोसेफ मिशेल और जैक मॉन्टगोल्फियर ने बनाया था। इसके बाद 1891 में ऑटो लिलिएंथाल नाम के जर्मनी के मैकेनिकल इंजीनियर दुनिया के पहले इंसान बने जिन्होंने ग्लैडिएटर के जरिए आसमान में उड़ान भरी।
अपनी पहली उड़ान में उन्होंने 25 मीटर की दूरी तय की थी। आने वाले पाँच सालों तक उन्होंने अलग अलग मेथड्स और टेक्निक्स का विश्लेषण किया और फाइनली 250 मीटर दूरी की उड़ान करने में सफल रहे। इसके बाद से ही उन्हें जर्मनी के ग्लाइडर किंग या फ्लाइंग मैन के रूप में जाना जाने लगा। लेकिन दुर्भाग्यवश ऐसी ही एक फ़्लाइट के दौरान उनकी मृत्यु हो गई। दोस्तों, अगला प्रयास अल्बर्टो सांटोस डुमों द्वारा ब्राज़ील में किया गया। उन्हें ब्राज़ील में हवाई जहाज़ का जन्मदाता माना जाता है। उन्होंने हॉट एयर बलून थियरी पर बेस्ड एयरप्लेन्स बनाने का काम शुरू किया था, जिसमें वो एक इंजन की मदद से प्लेन्स को लंबी दूरी तक उड़ाते थे। उन्होंने पहला प्रयास 1898 में किया था और यह विमान पहला रूटीन कंट्रोल्ड फ्लाइट्स में से एक था। वहीं 1898 से 1902 के बीच अमेरिकन स्टेट ओहायो के Wright Brothers, विल्बर और ऑरविल राइट ने कई ग्लाइडर और काइट मॉडल्स डिज़ाइन किए और उनका परीक्षण किया। हालाँकि जैसा हमने अभी देखा कि इससे पहले भी कई इंजीनियर्स ने हवाई जहाज़ बनाने की कोशिश की और बनाया भी, लेकिन उनके योगदान को ज़्यादा ख्याति नहीं मिली। और आमतौर पर Wright Brothers को ही एरोप्लेन के इन्वेंटर के रूप में जाना गया। Wright Brothers उस दौरान उड़ानों में होने वाले पावर और कंट्रोल जैसी समस्याओं को एक साथ हल करने वाले व्यक्ति में शामिल थे। उन्होंने 200 से अधिक विंग डिजाइन्स के ऊपर ड्रैग और लिफ्ट जैसी एरोडायनेमिक फोर्सेस को मापने के लिए कई सारे उपकरणों का निर्माण किया और अंत में उनका तीसरा ग्लाइडर टेस्ट सफल हुआ, जिसका एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग क्षेत्र में एक बड़ा योगदान रहा। 17 दिसंबर 1903 को दोनों भाइयों ने पहली pilot controlled heavier than air यानी कि हवा से भारी उड़ान को सफलतापूर्वक लॉन्च किया। इसे मॉडर्न aviation के डेवलपमेंट में एक महत्वपूर्ण दिन माना गया। इसके बाद 900 के दशक में दुनिया के कई देशों में एयरप्लेन्स के इन्वेंशन में प्रगति देखने को मिली। दोस्तों, अभी तक हमने जाना aviation सेक्टर की ओर इस दुनिया ने कैसे शुरुआत की। आइए अब देखते हैं कि आने वाले सालों में aviation सेक्टर अपने विकास की ऊंचाइयों तक कैसे पहुँचा। Use of airplanes for military purposes. दोस्तों 1903 के बाद से दुनिया भर में पर्सनल, स्पोर्ट्स और मिलिट्री यूज़ के लिए प्रैक्टिकल aeroplanes का डेवलपमेंट और एप्लीकेशन देखने को मिला। जैसे ही aeroplanes का आविष्कार हुआ, उनका इस्तेमाल मिलिट्री पर्पसेस के लिए किया जाने लगा और ऐसा करने वाला पहला देश इटली था। उन्होंने सितंबर 1911 से अक्टूबर 1912 के बीच लीबिया में टर्किश इटालियन वॉर के दौरान बॉम्ब्स, शेल्स और transportation के लिए एयरशिप्स और मोनोप्लेन्स का इस्तेमाल किया। पहला flight bombing mission 1 नवंबर 1911 को किया गया था। फिर बल्गेरिया ने इस तरह के aeroplanes का मिलिट्री यूज़ 1912 से 1913 के बीच फ़र्स्ट बाल्कन वॉर के दौरान ऑटोमन के अगेंस्ट किया। इन सभी वॉर्स के बाद मिलिट्री पर्पस के लिए aeroplanes का बड़े पैमाने पर इस्तेमाल 1914 से 1918 तक चलने वाले फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान देखने को मिला।
फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान पहली बार एयरक्राफ्ट्स को लड़ाकू विमान की तरह इस्तेमाल किया गया। युद्ध के समय ऑफेंसिव और डिफेंसिव रोल में मिलिट्री पर्सन्स एयरक्राफ्ट से एक दूसरे पर गोली से वार करते थे, लेकिन इन लड़ाकू विमानों के अंदर गन्स को फिक्स करने का कोई फिक्स पॉइंट नहीं हुआ करता था। 1914 में फ्रांस के रोलां गैरोस ने अपने विमान में एक फिक्स्ड मशीन गन फिट किया और उसके अगले ही साल 1915 में कर्ट विंजेंस ने मशीन गन के साथ डिजाइन किए गए लड़ाकू विमान का उपयोग करके अपनी पहली हवाई जीत हासिल की थी। युद्ध के दौरान फ्रांस एक लीडिंग एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर बन चुका था, जिसने 1914 से 1918 के बीच लगभग 68,000 से अधिक हवाई जहाज का प्रोडक्शन किया था। युद्ध के अंत तक ब्रिटेन, जर्मनी और इटली भी फाइटर एयरक्राफ्ट्स के लीडिंग मैन्युफैक्चरर्स में शामिल हो चुके थे। अमेरिका के आर्मी ऑफिसर बिली मिचेल ने 1918 में एक बयान देते हुए कहा था, वो दिन बीत चुका है जब जमीन पर आर्मीज या समुद्र पर नेवी युद्ध में किसी देश की नियति का निर्णायक हो सकती हैं। अब देश की रक्षा और दुश्मन के खिलाफ पहल करने की शक्ति हवाओं में जा चुकी है। हालाँकि फाइटर aviation एक न्यू टेक्नोलॉजी थी और 1918 के अंत तक ग्राउंड वॉर्स पर एरियल मिशंस का रोल मुख्य रूप से स्ट्रेटेजिक के बजाय सिर्फ टैक्टिकल रहा था। 1918 में प्रथम विश्व युद्ध के अंत और 1939 में दूसरे विश्व युद्ध की शुरुआत, इस बीच के समय को अक्सर गोल्डन एज ऑफ aviation कहा जाता है। इस दौरान aviation के इतिहास में कई प्रगतिशील परिवर्तन हुए। आइए जानते हैं उनके बारे में। Aviation between the world wars 1918 to 1939। दोस्तों, इस अवधि में प्रोग्रेसिव चेंजेस देखने को मिले। वर्ल्ड वॉर वन के दौरान इस्तेमाल किए जाने वाले एयरक्राफ्ट्स लकड़ी और फैब्रिक से बने बाइप्लेन्स होते थे, जिनकी गति बहुत धीमी हुआ करती थी। 1939 में दूसरे विश्व युद्ध की शुरुआत होने से पहले ये बाइप्लेन्स आउटडेटेड हो चुके थे और इनकी जगह ले ली थी fast low wing metal monoplanes ने। और ये प्रगतिशील परिवर्तन लाइट वेट एरो इंजन्स बनाने के निरंतर प्रयास और विकास से संभव हो पाया था। मेटल मोनोप्लेन्स का क्रेडिट जर्मन aviation के टेक्नोलॉजिस्ट ह्यूगो जंकर्स को दिया जाता है, जिन्होंने पहला मेटल मोनोप्लेन 1915 के अंत तक बना लिया था। इस विमान का नाम जंकर्स डीआई रखा गया था और 1918 में जर्मन आर्मी में इसे शामिल किया गया। 1920s में जंकर के ऑल मेटल एयरक्राफ्ट डिजाइन को यूज करके ब्रिटेन, अमेरिका, सोवियत यूनियन और जापान जैसे अन्य देशों ने भी ऐसे एयरक्राफ्ट्स बनाना शुरू कर दिए। इसके साथ ही इस दौरान अमेरिका द्वारा लिफ्टिंग गैस के रूप में नॉन फ्लैमेबल गैस हीलियम के इस्तेमाल की शुरुआत हुई। हालाँकि अधिक खतरनाक हाइड्रोजन गैस का उपयोग जारी रहा, क्योंकि उस समय हीलियम गैस के सोर्सेज की कमी थी। 1930s के दशक में जर्मनी और ब्रिटेन में जेट इंजन का विकास शुरू हुआ, जिस पर काम वर्ल्ड वॉर टू के अंत तक चला।
सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान aviation को मॉडर्न वॉरफेयर में एक महत्वपूर्ण घटक के रूप में स्थापित किया गया। तो आइए नजर डालते हैं 1939 के बाद aviation के इतिहास में क्या कुछ हुआ। Aviation in the Second World War 1939 to 1945। द्वितीय विश्व युद्ध में न केवल एयरक्राफ्ट की उत्पादन गति में वृद्धि हुई, बल्कि flight based weapon delivery system का भी विकास होता देखा गया। बड़े पैमाने पर स्ट्रेटेजिक बॉम्बिंग कैंपेन्स भी शुरू किए गए। वर्ल्ड वॉर वन के कंपैरिजन में वर्ल्ड वॉर टू के दौरान aviation में मिलिट्री इन्वेस्टमेंट ने एक लंबी छलांग लगाई थी। यह पहला युद्ध था जिसमें एयरक्राफ्ट कैरियर ने अहम भूमिका निभाई थी। एयरक्राफ्ट कैरियर एक युद्धपोत होता है जो एक समुद्री हवाई अड्डे के रूप में कार्य करता है। इसके साथ ही रेडार टेक्निक के आविष्कार से बॉम्बर्स को ट्रैक करना भी आसान हो चुका था। 1939 से लेकर 1945 तक एयरक्राफ्ट्स को मुख्य रूप से टारगेट्स को खोजने और आर्टिलरी फायर को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा था। युद्ध की वजह से aviation फील्ड में कई इनोवेशन हुए, जिसमें लिक्विड फ्यूल्ड रॉकेट्स और पहला जेट विमान, जिसे फाइटर जेट्स का फर्स्ट जनरेशन कहते हैं, शामिल है। इसके बाद जेट फाइटर प्लेन्स की कई जनरेशंस आए। Conventional armament, air to air missiles का इस्तेमाल, सुपरसोनिक रेडार और मल्टीपर्पज फाइटर बॉम्बर्स, ये सभी जेट विमानों के पहले चार जनरेशंस की विशेषताएं थीं। दोस्तों, अब तक हमने मिलिट्री यूज में aviation का विकास देखा। हवाई उड़ानों का इस्तेमाल जहां शुरुआत में सिर्फ युद्ध में हो रहा था, धीरे-धीरे सिविल aviation यानी कि नागरिक विमान की ओर भी बढ़ता चला गया। आइए अगले पहलू में देखते हैं कब हुई थी पहली कमर्शियल उड़ान और कैसे सिविल aviation सेक्टर का विकास हुआ। सिविल aviation पिछले सौ वर्षों में सिविल aviation सेक्टर में बहुत से तकनीकी विकास और बदलाव हुए हैं। वर्ल्ड की पहली airline German airship company डेलाग थी, जिसकी स्थापना 16 नवंबर 1909 को जर्मनी के एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जेपेलिन के कमर्शियल पैसेंजर कैरिंग ब्रांच के तौर पर हुई थी और ये पहली एयरलाइन थी जिसने एयरक्राफ्ट का रेवेन्यू सर्विसेज के लिए उपयोग किया था। 24 यात्रियों के साथ इस कंपनी के पहले विमान ने 19 जून 1910 को उड़ान भरी। इसके बाद 1 जनवरी 1914 को फ्लोरिडा के सेंट पीटर्सबर्ग से टैम्पा सिटी तक उड़ान भरने वाला पहला fixed wing regular scheduled airline का संचालन हुआ। उन दिनों कमर्शियल aviation में विकास तो हो रहा था, लेकिन इसकी गति थोड़ी धीमी थी। उड़ान तब बेहद महँगी और अनकंफर्टेबल हुआ करती थी। इसका मुख्य कारण था फ्लाइट्स का कम ऊंचाई पर उड़ान भरना, जिससे यात्रियों को काफी नॉइज और टर्बुलेंस जैसी परेशानियों से गुजरना पड़ता था।
1920 के दशक तक कंपनीज़ सुधार के लिए प्रयास करती रहीं और इन्हीं प्रयासों के चलते 1930 के दशक तक aviation के क्षेत्र में बहुत प्रगति हुई। 1927 में अमेरिकन एविएटर चार्ल्स लिंडबर्ग ने एक सफल सोलो ट्रांस एटलांटिक उड़ान भरी। इसके बाद 1928 में ऑस्ट्रेलियन एविएटर के संचालक चार्ल्स किंग्सफोर्ड स्मिथ ने पहली ट्रांस पैसिफिक उड़ान पूरी की। ये उपलब्धियाँ हो रहे विकास का प्रमाण थी। इस अवधि के सबसे सफल डिजाइन्स में से एक थी डगलस डीसी थ्री, जो पैसेंजर एयरलाइंस के मॉडर्न एरा की शुरुआत करते हुए यात्रियों के साथ उड़ान भरने वाला पहला एयरलाइन बन गया। धीरे धीरे बड़े और अधिक अविश्वसनीय और कंफर्टेबल डिजाइन्स बनने लगे और कमर्शियल एयरक्राफ्ट्स ने पैसेंजर्स, एयरमेल डिलीवरी और कार्गो का परिवहन शुरू कर दिया। सेकेंड वर्ल्ड वॉर की शुरुआत तक दुनिया भर में कई टाउन्स और सिटीज़ ने हवाई अड्डों का निर्माण कर लिया था। वैसे तो वॉर के वक्त सभी एयरक्राफ्ट्स को वॉर पर्पस में लगा दिया जाता था, लेकिन कुछ सिविल ऑपरेशंस वॉर के दौरान भी चल रहे थे, जिनमें से एक था British Overseas Airways Corporation BOAC. BOAC ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय विदेशी सेवाओं का संचालन जारी रखा था। इसके बाद 1944 में राष्ट्रों के बीच सहयोग को बढ़ावा देने के लिए convention on international civil aviation organise की गई। ये कन्वेंशन सेवेंथ दिसंबर को 54 कंट्रीज़ द्वारा शिकागो में साइन किया गया था, इसीलिए इसे शिकागो कन्वेंशन भी कहा जाता है। इसमें सामूहिक रूप से एयर ट्रांसपोर्ट की सेफ्टी, एफिशिएंसी और रेगुलरिटी के लिए काम करने की बात कही गई और इंटरनेशनल हवाई यात्रा को कोऑर्डिनेट करने के लिए यूनाइटेड नेशंस की स्पेशलाइज्ड एजेंसी के रूप में इंटरनेशनल सिविल aviation ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई। इसके साथ ही बायलैटरल एयर सर्विस अग्रीमेंट्स के लिए जनरल रूल्स निर्धारित किए गए। इसीलिए सेवेंथ दिसंबर को इंटरनेशनल सिविल aviation डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। युद्धकाल के खत्म होते ही कमर्शियल aviation की ओर डेवलपमेंट्स ने तेजी पकड़ी। एक्स मिलिट्री पायलट्स को कमर्शियल फ्लाइट्स के ऑपरेशन के लिए नियुक्त किया जाने लगा। वो फैक्ट्रीज जहाँ बॉम्ब्स बना करते थे, धीरे धीरे पैसेंजर एयरक्राफ्ट्स और उसके पार्ट्स बनाने वाले प्रोडक्शन फैक्ट्रीज बन गई। 1960 का दशक आते आते इंटरनेशनल फ्लाइट्स तेजी से लोकप्रिय होने लगी और यात्रियों की संख्या में काफी वृद्धि भी हुई। ट्वेंटियथ सेंचुरी के लास्ट क्वार्टर में एक और बदलाव देखा गया। इस दौरान फ्लाइट एवियोनिक्स, एयरक्राफ्ट डिजाइन्स और मैन्युफैक्चरिंग टेक्निक्स में डिजिटल क्रांति देखने को मिली। तो जानते हैं इस नए उभरते हुए डिजिटल एरा में aviation industry में क्या एडवांसमेंट्स हुए। Developments in digital era 1980s to present. Digital age को आमतौर पर इंटरनेट के आविष्कार के साथ जोड़ा जाता है और ये 1970 के दशक में विकसित होना शुरू हो गया था। Full authority digital engines, solid state electronics, global positioning systems, satellite communications और पावरफुल कंप्यूटर्स और एलईडी डिस्प्लेज के आगमन ने एयरलाइंस के कॉकपिट को बदल कर रख दिया।
1981 में बोइंग 767 का ग्लास कॉकपिट इन एडवांसमेंट्स का एक सटीक उदाहरण था। पायलट अब रात में या लो विजिबिलिटी के वक्त भी अधिक सटीक रूप से नेविगेट कर सकते थे। इन एडवांसमेंट्स ने सिविल और मिलिट्री aviation में नए दौर का आगाज किया। 21वीं सदी की शुरुआत में डिजिटल टेक्नोलॉजी की मदद से सबसोनिक मिलिट्री aviation का दौर आया, जिसे पायलट के बिना भी विमान को रिमोटली ऑपरेट किया जा सकता है। और यहां से शुरुआत हुई अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स यानी यूएवी की। यूएवी अब आधुनिक युद्ध की एक स्थापित विशेषता है जो रिमोट ऑपरेटर के कंट्रोल में पिन पॉइंट हमलों को अंजाम देता है। इसके अलावा जेट एयरक्राफ्ट्स में फोर्थ और फिफ्थ जनरेशन के विकास में इलेक्ट्रॉनिक्स का बड़ा योगदान रहा। मॉडर्न कंप्यूटराइज्ड सिस्टम्स एक निश्चित समय में कई विमानों के फ्लाइट पाथ पर निगरानी रखने में सक्षम होने लगी, जिससे एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के लिए उड़ानों को मैनेज करना काफी आसान होने लगा। सन 2000 के बाद से एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर्स को हवाई यात्रा में हो रही वृद्धि के कारण बढ़ते हुए रेवेन्यू का लाभ मिलने लगा। दोस्तों, इस दौरान aviation industry में डेवलपमेंट का एक और महत्वपूर्ण कारण था और वो था इमर्जिंग इकोनॉमीज, जैसे कि लैटिन अमेरिका, चाइना और इंडिया जैसे देशों से उत्पन्न होने वाले हवाई यातायात में वृद्धि होना। जैसे जैसे इंडिया, चाइना जैसी इमर्जिंग इकोनॉमीज में डेवलपमेंट हुआ, हवाई यात्रा की मांग भी उसी क्रम में बढ़ती चली गई। कंक्लूजन। दोस्तों, सदियों पहले उड़ान भरना सीखने से लेकर आज हर दिन दुनिया भर में एक लाख से अधिक कमर्शियल फ्लाइट्स की उड़ान तक aviation सेक्टर में कई अहम लोग और इंसिडेंट्स की भूमिका रही है। aviation सेक्टर में हुए विकास ने पूरी दुनिया को बदल दिया है। आने वाले वक्त में कमर्शियल हवाई यात्रा में सुपरसोनिक उड़ानों का एक नया युग और कॉम्बैट aviation में सिक्स्थ जनरेशन के फाइटर प्लेन्स के आगमन का हम सभी को इंतजार है। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।